इस बार आप मोका चुके तो फिर ये अगली 6000 सालों तक नजर नहीं आएगा एक प्यारा सा धुम केतू यानि की कॉमिट भारत के उपर से गुजरता हुआ दिखाई देगा यानि आप अपनी खुली आखों से 14 जुलाई से लेकर अगले 20 दिनों तक हर सुबा रोश्णी होने से ठीक पहले 20 मिनिट के लिए इसे देख सकते हैं अंतरिक्ष से आए इस बह पूचनी की पूच होती है इसकी तस्पीरी शोशल मीडिया प्लैटफोर्म ट्विजर पर काफी वाइरल हो रही है नियोवायस को अमेरिकी अंतरिक्ष एजनसी नासा ने इस साल मार्च में खो जा था यहावारी धर्ती के सबसे करीब 22 और टे जुलाई को रहेगा तब धर गया जब यह प्रित्विक की तरफ बट रहा था तब इसकी तस्पीरे एस्टोनोट बॉब बेन केन ने ले थी नासा के अनुसार नियोवाइज सूरज के चारों तरफ अपना चक्कर 6800 सालों में एक बार लगाता है यानि हमारे सौर मंडल में अगली बार 1000 सालों के बाद धर्ती पर अब ये 6000 के साल बाद ही देखने को मिलेगा इसे देखने वालों के लिए अच्छी खबर ये है कि इसे आप अपनी नंगी आखो से भी देख सकते हैं सामाने दूरबीन से भी देख सकते हैं अगर आपके पास एस्ट्रोनोमिकल दूरबीन हैं तो नजारा और भी पहतरीन मिलेगा आप इसे सुभा की रोश्णी होने से ठीक पहले के आदे घंटे के समय में देख सकते हैं यारी अगर सुभा सूरज पांच बज़े उपता है तो आप इसे 4.13 से 4.45 के बीच में उत्तर पश्चिम की दिशामें देख सकते हैं इस कॉवेट को वग्यानिक C 2020 App 3 नियोवाइज भी बुलाते हैं ये भी हो सकता है कि जब आप इसे देखे तो आपको आस्मान में कुछ हलकी फुलकी आतिश बाजी भी देखने को मिले इस कॉमेंट का नाम नियोवाइज नासा की निया अर्थ ऑब्जेक्ट वाइड फील्ड इंफारेड सावे एक्सप करने वाली नासा की विज्ञानिक एमी मेंजर बताती है कि इस धूम केतु का लंबाई करीब पांच किरो मिटर है नियोवाइज की केंदकार जनम करीब 4.6 बिलियन साल पहले हुआ होगा तब से ये अपने चक्कर के बीच हमारे सोर मंदल से भी गुजरता है अगर आपको पर पसंद आए किसे लाइक और शेयर करें साथ अपने व्यूजर में कमेंट करके ज़रूर बताएं सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऐसी ही लेटिस्ट और इंट्रस्टिंग निउस के लिए